तो जैसा कि फ्रेंड आप देख सकते हैं, हमारे पास Mercedes की गाड़ी ML 350 आई हुई है। तो फ्रेंड इसमें प्रॉब्लम क्या है हम आपको बताएंगे। ये गाड़ी फ्रेंड यहाँ से कहीं दूर चेंबूर इलाके से हमारे पास आई है। फ्रेंड इसका प्रॉब्लम क्या है कि इसका गियर शिफ्टिंग का प्रॉब्लम है। इसका जब गियर हम शिफ्ट करते हैं तो गाड़ी स्टार्ट होती है लेकिन गियर शिफ्टिंग नहीं होता है। तो हमने इसका गियर बॉक्स ओपन किया है, तो हम आपको बताते हैं इसका गियर बॉक्स किधर है। जैसा कि फ्रेंड ये देख सकते हैं, ये उसका गियर बॉक्स है। तो फ्रेंड हमने इसका megatronic, फ्रेंड ये इसका megatronic है, ठीक है फ्रेंड। हमने इसका megatronic ओपन किया था तो हमें इसमें ये megatronic में फ्रेंड फोल्ड मिला है। ये जो इसका स्विच है ये देख सकते हैं, ये मेन स्विच है। ये स्विच से पूरे जितने वाल है सबको करंट पास होता है। तो ये स्विच क्या हुआ था फ्रेंड, जिस गैरेज से आई थी और मुझे लगता है कि ये स्विच फ्रेंड जब ये megatronic जब हम बाहर निकालते हैं तो निकालते समय कटा के टूट गया है, तो इसे चिपका कर लाया था फ्रेंड। देख सकते हैं इसका स्विच है। देख सकते हैं फ्रेंड, इसको क्या किया था किसी ने एरोलाइट लगाकर और ऐसे चिपका कर और ये गाड़ी में फिट कर दिया था, ये देख सकते हैं। और इसका फ्रेंड एक और प्रॉब्लम था, ये देख सकते हैं ये एक वाल है, ऑयल सप्लाई वाल, ये इसमें लगता है, ये megatronic में लगकर और इसका आगे का जो हिस्सा रहता है इससे बड़ा था, वो भी हमने अरेंज किया, हम आपको दिखाते हैं। ये जो हिस्सा आगे का ये इसमें फिट होता है, ये भी उन्होंने ये जब रिपेयर करते समय ये भी तोड़ दिया है। तो इसका हम हिस्सा बताते हैं दूसरा। ये देख सकते हैं फ्रेंड, ये ऐसा आता है दोनों साइड पे। तो फ्रेंड इसके वजह से भी गियर शिफ्टिंग में प्रॉब्लम आ सकता है, क्योंकि एक साइड का हिस्सा जो है इसमें से गियर में ऑयल सप्लाई नहीं होगा, तो इसके से भी प्रॉब्लम आ सकता है। तो ये दोनों चीज़ें हमें इसमें मिली है। तो हमने फ्रेंड ये चीज़, ये जो वाल है ये और ये megatronic दोनों हमने अरेंज किया है। ये इसका है, ये देख सकते हैं इसका जूना megatronic है, ये हम आपको दिखाते हैं। और ये इसका फ्रेंड हमने जो अरेंज किया है megatronic, ये देख सकते हैं। तो ये फ्रेंड ये जो megatronic है ये हम इस गाड़ी में फिट करेंगे और फिट करके उसके बाद से गियर बॉक्स को पूरा असेंबली करके और उसे चेक करेंगे। ये स्विच देख सकते हैं, ये स्विच हमारा प्रॉपर है, ये स्विच में कोई प्रॉब्लम नहीं है।
ठीक है फ्रेंड, तो ये हमारा स्विच है। तो ये हमने megatronic, क्योंकि फ्रेंड क्या होता है, ये अगर आपका वो स्विच टूट जाता है यहाँ से, तो ये आपको पूरा megatronic ही असेंबली लेना पड़ेगा। ये स्विच अलग से आप इसको चेंज नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए हमने पूरा megatronic अरेंज किया है। तो हमें megatronic क्या करेंगे, इसमें फिट करेंगे। ठीक है फ्रेंड, ये megatronic फिट करके, और ये जो हमने वाला आपको दिखाया था, ये देख सकते हैं इसमें लगकर, और ये इस megatronic के साथ में इसमें बैठेगा। ये गियर के अंदर आप देख सकते हैं इसके अंदर बैठेगा, ये megatronic के साथ में इसके अंदर बैठेगा। तो ये भी हिस्सा टूटा हुआ था जो दूसरा पीस था, तो हमने ये भी अरेंज किया है। तो ये और ये megatronic दोनों हम इसमें फिट करेंगे और सारी जो चीज़ें, ये इसका ऑयल फिल्टर है, देख सकते हैं ऑटोमेटिक गियर का फिल्टर है जो ऑयल जो है रहता है उसको फिल्टर करता है। और ये इसका ऑयल सम है, ये भी हमने ओपन किया है क्योंकि ये सारी चीज़ें हमें ओपन करनी पड़ेगी megatronic ओपन करने के लिए। ठीक है फ्रेंड, तो ये जो megatronic है ये हम इसमें बिठा कर फिट करके आपको दिखाएंगे और गाड़ी फिट करने के बाद फिर हम इसको चेक करेंगे कि जो हमारा प्रॉब्लम था गियर शिफ्टिंग का वो सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ है। और फ्रेंड आपको हम एक बातें बताते हैं, जब भी आप ये megatronic ओपन करेंगे, ठीक है फ्रेंड, तो इस स्विच को बहुत ही बारीकी से ओपन कीजिएगा। इसके नीचे जो है यहाँ पे मोटा स्क्रू ड्राइवर देकर और ऊपर की तरफ इसको प्रेस कीजिएगा और एक आदमी को बोलिएगा ऊपर से ऐसा megatronic को ऐसा हल्के हाथों से पकड़ने के लिए। ठीक है फ्रेंड, जैसा कि हम आपको दिखाते हैं, जैसा कि फ्रेंड समझ लीजिए megatronic है, ठीक है, ये इसका स्विच है, ये आप गौर से देख लीजिए, हम आपको दिखाते हैं। ये जो ये देखते हैं फ्रेंड, ये इसके नीचे ऐसा हल्के हाथों से इसको ऊपर की तरफ ऐसा नीचे ऊपर की तरफ दबाइएगा और ये जो आपका megatronic है थोड़ा ऊपर, ये हल्के हाथों से ऊपर की तरफ प्रेस करके रखिएगा। आप जैसे इसको ऊपर की तरफ प्रेस करेंगे आपका ये megatronic बाहर निकल जाएगा। अगर यहाँ पे कभी भी ऊपर से स्क्रू ड्राइवर मत डालिएगा, अगर यहाँ पे आप स्क्रू ड्राइवर डाल के अगर कटाते हैं तो आपका जो स्विच है वो टूट जाएगा। तो ऐसा कभी मत कीजिएगा, अगर क्योंकि अगर ये स्विच टूट गया तो आपको पूरा ये megatronic ही रिप्लेस करना पड़ेगा। तो ये megatronic ओपन करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ खोलना नहीं पड़ेगा। ये जो इसका ऑयल सम है, ये ऑयल सम पहले आपको ओपन करना पड़ेगा। इसमें 6 बोल्ट आते हैं, वो भी बोल्ट हम आपको दिखा देते हैं। ये देखिए इस तरह के 6 बोल्ट आते हैं। आप 8 नंबर के बॉक्स पाने या 8 नंबर के टी पाने से इसको ओपन कर सकते हैं। इसमें 6 बोल्ट आते हैं। इसके बाद आपका ये ऑयल सम हो गया। ये ऑयल फिल्टर जो इधर बैठता है, हम आपको दिखाते हैं कहाँ बैठता है।
ये देखिए, ये जो आपका फिल्टर है वो यहाँ पे बैठता है, ठीक है। इसके अंदर फिल्टर होके फिर ये पूरे गियर में सप्लाई करता है, इसके लिए फिल्टर दिया जाता है। और इसके ऊपर आपका ऑयल सम बैठेगा, ये आपका ऑयल सम हो गया, ठीक है फ्रेंड। तो सबसे पहले ऑयल सम को ओपन कर लीजिएगा गियर में से, उसके बाद से फिल्टर को ऐसा कटा कर निकाल लीजिएगा, फिर ये megatronic आप बाहर निकाल लीजिएगा। megatronic ओपन करने का हमने आपको तरीका बता ही दिया है कि कभी भी संभाल कर इस स्विच को नीचे से प्रेस करके ऊपर की तरफ खींचिएगा, ठीक है फ्रेंड। तो इतना ही सारी चीज़ें ओपन करनी पड़ती है megatronic ओपन करने के लिए, ज़्यादा इसमें कुछ बड़ी खास बातें नहीं है। ईजिली आप ये megatronic को बाहर ले सकते हैं, सिर्फ खाली ये स्विच का ध्यान देना पड़ेगा आपको इसमें। ये स्विच megatronic ओपन करते समय टूट जाता है, ठीक है फ्रेंड। फाइनली आप देख सकते हैं हमारा कुछ हमने ये अभी हम ये गाड़ी में फिट करेंगे ये megatronic को, और उसका फिट करके फिर आपको दिखाते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड, जैसा कि हमने आपको बताया था कि हम इसका गियर ओपन कर रहे हैं, तो इसको छुट्टा कर रहे हैं। तो इसमें हमने आपको बताया था कि इसमें फोल्ड का क्या है, इसमें इसका जो गियर शिफ्टिंग है वो नहीं हो रहा है। तो इसके लिए हमने आपको कल बताया था, ये इसका megatronic है, तो इसमें हमको फोल्ड मिला था, वो स्विच जो टूटा हुआ है, तो हमें megatronic तो रिप्लेस करेंगे ही, इसके साथ साथ में इसको भी एक बार ओपन करके देख लेते हैं, या हाउसिंग बाहर निकाल के गियर निकाल के कि अंदर भी कुछ लोगों ने डैमेज तो नहीं किया है। तो हम ये हाउसिंग बाहर निकालेंगे और इसका जो क्लच प्लेट का जो दाता आता है उसे चेक करेंगे कि कोई डैमेज तो नहीं है। तो हम ये हाउसिंग बाहर निकाल रहे हैं और निकाल के आपको दिखाते हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड, ये इसके सारे क्लच प्लेट है, इसके हम दांते पूरे चेक करेंगे कि कोई डैमेज तो नहीं है, कोई टूटा तो नहीं है। तो फ्रेंड इसके सारे दांते हमने चेक कर लिए हैं, सारे दांते ओके है क्लच प्लेट के, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके अंदर भी एक क्लच प्लेट है, वो आपको दिखाते हैं हम। ये देख सकते हैं फ्रेंड, इसके अंदर के भी सारे दांते जो है ये देख सकते हैं फ्रेंड, ये इसका क्लच है, इसके भी सारे दांते आप चेक कर सकते हैं, इसके भी सारे दांते ओके है। तो फ्रेंड इसमें क्लच के मतलब गियर क्लच के अंदर या ये गियर के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो हम खाली इसका जो megatronic आता है सिर्फ megatronic को रिप्लेस करेंगे और जो वाल्व था जो ऑयल सप्लाई करता है उसे दोनों को रिप्लेस करके और इसे असेंबली करके फिर चेक करेंगे कि हमारा जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व होता है कि नहीं। ठीक है फ्रेंड, तो ये सारी चीज़ें जो हमने ओपन की है इसको ऐसे ही फिट कर देंगे। तो फिट करके हम आपको दिखाते हैं। सबसे पहले तो ये सारे जितने क्लच के दांते हैं उसको एक सेंटर में ले लीजिए इस तरह से, जिस तरह से हम ले रहे हैं। और ये जो पॉइंट दिया है इसको ऊपर के पोजीशन में रखकर इसके अंदर डालिएगा, नहीं तो आपका सेंटर में ये क्लच इसके अंदर बैठेगा नहीं आसानी से। तो हम आपको बिठा के दिखाते हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड, ये हमने इसको फिट कर दिया है। ये ऊपर से आपको दिखाते हैं कैसे आपको पता चलेगा। ये देख सकते हैं ये इसका जो होल है एकदम सेंटर में आ गया है। अगर ये आपका पूरी तरह से नहीं बैठा रहेगा तो ऊपर आपका ये जो होल है वो सेंटर में नहीं आएगा। इसको हम आपको दिखाते हैं इसके अंदर वाल डालकर। तो देखिए फ्रेंड, ये अंदर का जो क्लच है वो हमने लगा दिया है। ये वाल है इसका, इसके अंदर हम इसको सपोर्ट के लिए लगा कर रखेंगे ताकि ये हमारा बाहर ना आए। ठीक है फ्रेंड, ये वाला क्लच हमने इसके अंदर फिट कर दिया है, ये देख सकते हैं। अब इसका जो बाहर का जो क्लच है और हाउसिंग है इसे हम फिट करेंगे। सबसे पहले तो इसका जो दाता है वो सेंटर में रख लेंगे सारे दाते। ये देख सकते हैं सारे दाते हमने एक सेंटर में रख लिया क्लच के। इसमें टोटल 5 दाता है, वो सारे दाते हमने सेंटर में रख लिया है। अब इसे हम फिट करके आपको दिखाएंगे।
Ansari जी ये वाल है उसको निकालिए थोड़ा। खाली कितना गया था वो देख सकते हैं फ्रेंड, फाइनली हमने हाउसिंग अंदर बिठा दिया है। तो देख सकते हैं ये हाउसिंग हमारा पूरी तरह से बैठ गया है। अब इसका जो जितने राउंडिंग है टोटल 26 बोल्ट आते हैं फ्रेंड इस राउंडिंग में, गियर के हाउसिंग के बोल्ट में। तो 26 बोल्ट हम पूरी तरह से 26 बोल्ट इसका है, 26 बोल्ट लगाएंगे और इसके बाद इसका megatronic फिट करेंगे। megatronic फिट करने के बाद ये जो ऑयल फिल्टर रहता है ये फिट करेंगे और उसके बाद फाइनली हम इसका ऑयल सम फिट करेंगे। और फिट करने के बाद फिर गाड़ी गियर को गाड़ी में चढ़ा कर और उसके बाद स्टार्ट करके आपको दिखाएंगे कि इसका गियर शिफ्टिंग होता है कि नहीं होता है। ये इसका megatronic है फ्रेंड, देख लीजिए, हमने आपको कल बताया था इसका दो फोल्ड है ये। तो ये दोनों चीज़ें हम रिप्लेस करेंगे और हमने आपको दिखाया भी था। इसके अंदर देख सकते हैं रखा है हमने। ये इसका दूसरा megatronic है जो हम इस गाड़ी में फिट करने वाले हैं। और इसका वाल है, ये देख सकते हैं इधर से, और इसमें ऑयल सप्लाई होता है। ये megatronic में से गियर के अंदर ऑयल सप्लाई करता है। ये इधर बैठता है, ये आपको दिखाते हैं हम बिठा कर, ये देखिए इसमें से और गियर के हाउसिंग में बैठेगा। इसमें एक पीस बैठेगा और उसका दूसरा जो हिस्सा है वो इधर बैठेगा। देखिए ये हाउसिंग जो है, हाउसिंग का गियर है, इसमें बैठेगा। ये देखिए यहाँ पे। तो इससे क्या होगा, megatronic से जो ऑयल सप्लाई होता है इसके थ्रू द्वारा इसके गियर के अंदर पूरा ऑयल सप्लाई करेगा। इसके लिए वाल दिया जाता है, एक ऑयल सप्लाई वाल या पाइप कुछ भी आप इसको बोल सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, ओके। तो फाइनली फ्रेंड हम इसका वाल बॉडी रिप्लेस कर रहे हैं। ये वाल बॉडी हम फिटिंग करने जा रहे हैं।
छोड़ता हूँ, ये करके टेढ़ा करके देखेगा हलेगा। मैंने तो देखा
लाइट लाना
इसमें जाएगा
हो जाएगा इसमें तो इतना अच्छा नहीं पड़ता,
तो और भी कुछ आगे डालना पड़ेगा, ऐसा कुछ जाएगा नहीं जाएगा ना।
ये पोर्शन से नहीं जाएगा। इधर आना
एक मिनट है, स्विच है ना, पहले मैं बोला इधर से उठा के टेढ़ा करके देते।
उठाइए,
फंस गया।
हाँ उठा गया नहीं पूरा, तो इतना कट कर दे, आधा बैठने के बाद में उसमें सेटिंग करें। ये खोलना पड़ेगा, ये बोर्ड खोलना पड़ता है, तो घूम जाएगा वो बाद में क्या टाइट करते
तो फाइनली फ्रेंड आप देख सकते हैं हम इसका वाल बॉडी लगा दिए हैं। अब इसका जो बोल्ट आता है जितने भी वो सब हम आपको लगाएंगे, देख सकते हैं। 2 2 4 6, टोटल इसमें 10 बोल्ट आते हैं फ्रेंड।
छोड़ दे।
देख सकते हैं हम इसके सारे बोल्ट फंसा रहे हैं जो हमने ओपन किए थे। ये वाल बॉडी के बोल्ट है।
खाना नहीं है,
तो देख सकते हैं फ्रेंड, इसके सारे राउंडिंग के सॉरी वाल बॉडी के जितने बोल्ट आते हैं सारे हमने फिट कर दिए हैं। अभी इसको फाइनल फिट करेंगे, इसके बाद इसके ऊपर का जो फिल्टर आता है वो लगाएंगे और ऑयल सम लगाएंगे। आपको कंप्लीट करके दिखाते हैं। देख सकते हैं इसका हम वाल बॉडी का जो बोल्ट है फाइनल हाथ मार रहे हैं। इसमें 10 बोल्ट आते हैं टोटल। 30 नंबर के लंकी से आप इसको ओपन कर सकते हैं, ब्लैक पेटी के 30 नंबर के लंकी से। ठीक है फ्रेंड, तो फाइनली हमारा वाल बॉडी पूरी तरह से प्रॉपर तरह से फिट हो चुका है। ये इसका फिल्टर है जो ऑयल सप्लाई करता है। ऑयल इसमें जो भी कचरा वचरा आता है खींचकर और अच्छा सा ऑयल वाल बॉडी को सप्लाई करता है। ये भी हम इसमें रिप्लेस कर रहे हैं क्योंकि हमने एक बार गियर बॉक्स ओपन किया था तो आगे चल के इसमें फिर से कचरा वचरा ना आए, क्योंकि इसमें हमने इसका वाल बॉडी भी रिप्लेस किया है क्योंकि इसमें गियर शिफ्टिंग का प्रॉब्लम था, तो इसके लिए हमने इसका फिल्टर भी रिप्लेस कर दिया है, वाल बॉडी भी रिप्लेस कर दिया है। अब इसका ऊपर का ऑयल सम जो आता है वो हम फिट करके आपको दिखाएंगे। तो ये हमारा गियर बॉक्स फाइनल हो जाएगा, पूरी तरह से रेडी हो जाएगा। फिर हम गाड़ी में इसको फिट करेंगे। ये इसका ऑयल सम है। तो फाइनली फ्रेंड हम इसका ऑयल सम लगा रहे हैं, लास्ट फाइनल। बाकी सब हमने आपको फिट करके दिखा दिया है।
सब सेम बोलना।
तो इसके ऑयल सम में फ्रेंड फाइनल 6 बोल्ट है। देख रहे हैं हम इसका बोल्ट भी फिटिंग करना चालू कर रहे हैं इसका ऑयल सम के। ये 8 के टिप आने से आप इसको ओपन भी कर सकते हैं, फिट भी कर सकते हैं 8 के टिप आने से, क्योंकि ये लंकी पाना है, लंकी पाना भी हमारे पास है, लेकिन 8 के टिप आने से इसको फाइनल टाइट कर सकते हैं क्योंकि ज़्यादा टाइट नहीं रहता इसके लिए।
वो लाए कपलिंग
तो फाइनली फ्रेंड इसका ऑयल सम का भी हम बोल्ट टाइट कर रहे हैं फाइनल। ये हमारा गियर बॉक्स पूरी तरह से रेडी हो चुका है।
फाइनली देख सकते हैं इसका गियरबॉक्स हमारा असेंबली हो चुका है। इसका हम कन्वर्टर बिठा रहे हैं, कन्वर्टर बिठा के फिर ये गाड़ी में हम फिटिंग करना चालू करेंगे। ठीक है फ्रेंड, तो ये हमारा कन्वर्टर भी बैठ चुका है पूरी तरह से, देख सकते हैं आप। तो फाइनली फ्रेंड ये देख सकते हैं ये Mercedes ML का गियरबॉक्स है, इसमें हमने megatronic replace किया है। तो हम इसे अब गाड़ी में फिट करने जा रहे हैं। ये देख सकते हैं ये Mercedes ML है। इसका फ्रेंड गियर शिफ्टिंग का प्रॉब्लम था, ये देख सकते हैं इसका हमने कन्वर्टर भी बिठा दिया है। अब हम गाड़ी में फिट करेंगे और उसका फाइनल करके फिर गाड़ी स्टार्ट करके आपको दिखाएंगे कि इसका गियर शिफ्टिंग हो रहा है कि नहीं हो रहा है। फ्रेंड देख सकते हैं इसका हमने गियर बॉक्स गाड़ी के अंदर फिट कर दिया है। इसका जो कन्वर्टर का बोल्ट है उसको हम फंसा के टाइट कर रहे हैं। इसी प्रकार हम सारे राउंडिंग के बोल्ट टाइट करेंगे फाइनली। तो आप लोग देख सकते हैं इसका गियरबॉक्स हमने चढ़ा दिया है, इसका राउंडिंग भी फिट कर दिया है। जितनी राउंडिंग आती है आप देख सकते हैं सारी राउंडिंग हमने फिट कर दिया है। इसके अंदर जो कन्वर्टर का बोल्ट आता है वो भी हमने टाइट कर दिया है, गियर के अंदर जो कन्वर्टर का बोल्ट आता है। तो फ्रेंड अभी हमने एक क्रॉस मेंबर को फंसाया है, इस पर सपोर्ट दिया गियर का। तो फाइनल हम इसे अब एक टाइट कर रहे हैं। ये हमारा यहाँ पे बैठेगा, आप देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो अभी इस जॉइंट को हम फाइनल लगाएंगे। ये हमने सेंटर में ले लिया है। तो अब ये जॉइंट का बोल्ट जितना आता है, 6 बोल्ट इधर आते हैं, 6 बोल्ट इधर आते हैं। ये क्रॉस मेंबर के ऊपर से आपको दिखेगा, इन क्रॉस मेंबर हमने फिट कर दिया है। तो 6 बोल्ट है, 6 बोल्ट हम लगाएंगे। इसके बाद से हमारा पीछे का एक जॉइंट बचेगा, ये देख सकते हैं, ये जो डिफरेंशियल में लगेगा, एक ये फिट करेंगे। और ये फाउंडेशन का आप देख सकते हैं जॉइंट का जो ब्रैकेट आता है इसको सपोर्ट के लिए दिया जाता है। ये इतना हमारा बाकी है, 1, ये 2, ये 3 और ये 4, 4 चीज़ें हम कंप्लीट करके फिर इसमें गियर ऑयल कैसे डालते हैं वो आपको डालकर फिर स्टार्ट करके हम गाड़ी दिखाएंगे। तो इतनी सारी चीज़ें हम फिट कर लेते हैं, उसके बाद आगे का हम प्रोसेस आपको दिखाएंगे।
क्या ये वही गाड़ी है क्या?
तो फाइनली आप लोग देख सकते हैं ये गियर बॉक्स हमारी पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है। ये देख सकते हैं जॉइंट क्रॉस का हमने बोल्ट जो है पूरी तरह से टाइट कर दिया है। हमारा राउंडिंग भी पूरी तरह से फाइनल हो चुका है। ये देख सकते हैं कन्वर्टर का बोल्ट भी हमने टाइट कर दिया है। इसका जो क्रॉस मेंबर आता है नीचे का, ये इसका क्रॉस मेंबर है, ये भी हमने पूरी तरह से कंप्लीट कर दिया है। पीछे का देख सकते हैं प्रोपेलर शाफ्ट जो आता है जिसको जॉइंट बोलते हैं, ये भी हमने इसमें फिट कर दिया है। ठीक है, तो फाइनल हमारी गाड़ी पूरी तरह से रेडी हो चुकी है, सिर्फ इसमें ऑयल डालना बाकी है। तो ऑयल डाल, ठीक है फ्रेंड, तो फाइनल ये हमारी गाड़ी रेडी हो चुकी है, सिर्फ ऑयल डालना बाकी है। तो ये ड्रेन नट आप देख रहे हैं, ये नट खोल के हम यहाँ से ऑयल डालेंगे, उसके बाद हम गाड़ी स्टार्ट करके आपको दिखाएंगे।
वाशर है।
तो फाइनली आप देख सकते हैं हम चेम्बर का ड्रेन नट जो आता है उससे ओपन करके जो हमने टी बनाया है उसमें लगाएंगे। सेम थ्रेड का हमने टी बनाया है, देख सकते हैं फ्रेंड, ये हमारा टी लग गया। अब नीचे हम एक इसमें पाइप घुसाएंगे, मोटर वाला जो पाइप है।
बोल्ट इधर ही है।
ये फ्रेंड जो हमारा मोटर वाला पाइप है, ठीक है फ्रेंड, ये हमारा टी भी लग गया, ये पाइप भी लग गया। ये देख सकते हैं, ये हमारा देख सकते हैं मोटर द्वारा जो पाइप आया है, ये हमने इधर चेम्बर में ऑयल सब में लगाया है, देख सकते हैं नीचे। अब इस डब्बे में हम नया ऑयल डालेंगे।
अभी 7 डाला है, पहले 3 डाला था।
टोटल पूरा डाल दिया 10 लीटर। तो फाइनली आप देख सकते हैं हमने गाड़ी को डाउन कर दिया है। अब इसे पीछे ले रहे हैं, बाहर निकाल रहे हैं हम। तो फाइनली फ्रेंड, ये जो ML 350 4MATIC गाड़ी है, इसका हमने गियर बॉक्स रिपेयरिंग किया था, जिसमें हमने आपको बताया था इसका megatronic जो वाल बॉडी जिसको बोलते हैं वो हमने रिप्लेस किया है। इसका गियर शिफ्टिंग का प्रॉब्लम था, ठीक है फ्रेंड। तो अब इसको हमने गाड़ी में गियर फिट कर दिया है। अब इसका हम टेस्ट ड्राइव ले रहे हैं, हम आपको टेस्ट ड्राइव लेके दिखाते हैं कि इसका गियर जो शिफ्ट हो रहा था नहीं हो रहा था, वो शिफ्टिंग हो रहा है कि नहीं। आप देख सकते हैं हमने न्यूट्रल में रखा है, ठीक है फ्रेंड, ये देखिए हमने डी में डाला। अब हम गाड़ी को ड्राइव करेंगे। देखिए गाड़ी का ड्राइव कर रहे हैं। ये देखिए हमारी गाड़ी आगे बढ़ रही है। पहले फ्रेंड इसमें क्या प्रॉब्लम था, जैसे हम गाड़ी डी में डालते हैं तो गाड़ी उठ नहीं रहा था, जगह पे ही रेस होता था, गाड़ी आगे बढ़ता नहीं था। तो अब इसका हम टेस्ट ड्राइव लेंगे एक छोटा सा, कि गाड़ी ऑटोमेटिक न्यूट्रल तो नहीं होता है टेस्ट ड्राइव लेने से, गियर में कोई किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, क्योंकि आगे चल के कस्टमर को कोई कंप्लेन नहीं आना चाहिए। तो इसके लिए हम इसका टेस्ट ड्राइव लेंगे। आप देख सकते हैं इसका हम टेस्ट ड्राइव ले रहे हैं। इसका फ्रेंड एक टेस्ट ड्राइव लेके फिर गाड़ी को वॉश करके और कस्टमर को हम डिलीवरी दे देंगे। देख सकते हैं फ्रेंड, इसमें अभी तक कोई कंप्लेन नहीं है। हमारी सारे गियर है, सारे गियर शिफ्टिंग हो रही है। 1 number, 2 number, 3 number, 4 number जो भी होना चाहिए। आप देख सकते हैं, इसका स्पीड भी देख सकते हैं। हमारी जितनी भी गियर है सारे शिफ्टिंग हो रही है। देख रहे हैं हम सारी गियर आपको शिफ्टिंग करके दिखा रहे हैं। तो फाइनली फ्रेंड अब हम गाड़ी हाईवे पे लेके जा रहे हैं। ये देख सकते हैं, ये हमने हाईवे पकड़ लिया है। थोड़ा हम इस गाड़ी को भगा कर देखेंगे। आप इसका स्पीड भी देख सकते हैं फ्रेंड। देख सकते हैं हमारी गाड़ी 60 की स्पीड में चल रही है। ठीक है फ्रेंड, ये तो फ्रेंड हमारा आगे का था जो हमने आपको डी में डालकर जो गियर शिफ्टिंग का हमने आपको दिखाया है। अब हम आपको इसका न्यूट्रल दिखाते हैं और रिवर्स दिखाते हैं। ठीक है फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं ये हमने गाड़ी न्यूट्रल किया। ये देख सकते हैं हमारी गाड़ी आगे नहीं जा रही है, सिर्फ रेस हो रही है। ठीक है फ्रेंड, अब हम आपको रिवर्स भी डाल के दिखाते हैं कि रिवर्स भी हमारा गियर शिफ्टिंग काम कर रहा है कि नहीं रिवर्स पोजीशन में। ये देखिए हमारी गाड़ी पीछे जा रही है, देख सकते हैं फ्रेंड। ये रिवर्स में हमने डाला हुआ है, हमारी गाड़ी भी पीछे जा रही है, देख सकते हैं। तो इसका रिवर्स में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमारा रिवर्स भी गियर गिर रहा है। डी में डालने के बाद भी जो गियर शिफ्टिंग होना चाहिए फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर, वो सारी चीज़ें हो रही है।
ये हमारा जो गियर शिफ्टिंग का प्रॉब्लम था फ्रेंड सॉल्व हो चुका है। ये देख सकते हैं ये आगे जा रही है, ये हमने न्यूट्रल कर दिया है, देख सकते हैं ये हमारी न्यूट्रल भी हो रही है। ये देख सकते हैं न्यूट्रल में सिर्फ रेस हो रहा है, गाड़ी आगे नहीं बढ़ रही है। ठीक है फ्रेंड, तो ये हमारा गाड़ी का जो प्रॉब्लम था ये हमारा पूरी तरह से सॉल्व हो चुका है। ठीक है फ्रेंड, तो ये जो हमारा गाड़ी में प्रॉब्लम था गियर शिफ्टिंग का, इसका गियर शिफ्टिंग होता था फ्रेंड, लेकिन गाड़ी आगे नहीं बढ़ता था। तो ये जो हमारा प्रॉब्लम था पूरी तरह से सॉल्व हो चुका है। तो हम ये गाड़ी अब कस्टमर को बिना किसी तकलीफ के, बिना किसी प्रॉब्लम के डिलीवरी कर देंगे। ये गाड़ी को हम थोड़ा वॉश कर देंगे अच्छे से और शाम को ये गाड़ी कस्टमर को डिलीवरी कर देंगे। ठीक है फ्रेंड, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको हमसे कुछ पूछना रहेगा तो कमेंट बॉक्स में प्लीज़ हमें कमेंट कीजिए।